पॉलिवुट में फिल्मों में क्लाश होना आमसी बात है और इस साल का सबसे बड़ा क्लाश होने जा रहा है वैसे तो साल 2018 में कई बड़ी बॉलिवुट फिल्म में आपस में टकराएंगी और इसी की शरवात हुई है अक्षे कुमार और दीपिका पादुकोन की फिल्म पैजमैन और पदमावत से दोनों ही फिल्में 25 जनवरी को एक साथ बॉक्स ओफिस पर आएंगी और इसके बाद से ही दोनों फिल्मों में से बॉक्स ओफिस पर कौन अपना डंका बजाएगी इस बात पर क्या आस लगाए जा रहे हैं जब ट्विंगल खन्ना से पैजमैन और पदमावत की बॉक्स ओफिस टककर को लेकर सवाल किया गया तो उन्होंने बताया दोनों ही फिल्मों के लिए यह अच्छा नहीं है पैजमैन और पदमावत का इन दोनों फिल्मों पर नकारतमक प्रभाव पड़ेगा मुझे पूरा विश्वास है कि संजे लिला भनसाली ने एक शांदर फिल्म बनाई होगी लेकिन मैं अपनी फिल्म टैजमैन से पूरी तरह संतुष्ट हूँ इसलिए दोनों फिल्मों के बॉक्स ओफिस पर टकराने से मुझे कोई डर नहीं लग रहा ट्विंकल आगे कहती हैं कि हमारे पास जो रिलीस की तारिक है हम उससे बहुत खुश है हम अपनी फिल्म की रिलीस देट किसी भी कीमत पर आगे नहीं बढ़ाएंगे वेल अब ये तो फिल्मों की रिलीस के बाद ही पता लगेगा कि दोनों में से कौन सी फिल्म बॉक्स ओफिस पर इस भीड़स से जीट जाएंगी और किसको जादा नुकसान का सामना करना पड़ सकता है वैसे आप इन दोनों फिल्मों में से कौन से फिल्म देखने जाएंगे हमें कमेंट करके जरूर बताएं और तब तक के लिए देखते रही है अनमेफ नियूज